मैं देखता हूँ आज हम एक उस एज में जी रहे हैं जहाँ पे इंफॉर्मेशन तो है, लेकिन इंफॉर्मेशन का ओवरलोड है। इतना ओवरलोड है कि एक ही बात को बताने वाले सौ आपको वीडियोस मिल जाएँगे।
बहुत से ऐसे लोग हैं सर जो अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते, उनके पास कई ऐसे मौके आते हैं कि वो आगे बढ़ जाए, लेकिन इंग्लिश एक रुकावट हो जाती है। क्या ऐसे भी लोग आते हैं जिन्हें एक शब्द भी बोलना नहीं आता, समझना नहीं आता, ऐसे लोग क्या आके अपने जो पर्सनालिटी है और इंग्लिश के ज़रिए वो अपनी पर्सनालिटी को डेवलप कर पाए हैं आपके यहाँ पे?
ट्रस्ट मी, अगर आज आप मुझसे या मुझसे कोई भी ये कहे कि नहीं मनीष, आप अपना कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर सकते हैं, शीशे में जाके बोलिए, अपना वीडियो रिकॉर्ड करिए, मैं मोटिवेशन कहाँ से लाऊं? बट ऑनेस्टली टेलिंग, एकलव्य सिर्फ एक था, उसने खुद से शिक्षा प्राप्त की थी इतना। और अगर सभी ऐसे हो जाएं तो मेरे ख्याल से सभी को गुरुकुल में पढ़ने की ज़रूरत है। और आज की डेट में एक सबसे बड़ी और समस्या है, समस्या इंग्लिश नहीं है, उसको बोलते टाइम कॉन्फिडेंस और हेजिटेशन और कंपैरिजन।
बोलना। जी।
तो हमने जो बहुत केयरफुली ऑब्जर्व किया, क्योंकि 27 साल से हम इस एजुकेशन फील्ड में हैं, इस इंग्लिश की इम्पार्टिंग में, हमने देखा उनके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, उनका सोशल समाज, उनके आसपास के लोग। ट्रस्ट मी, हमें भी मेहनत करनी पड़ती है उन पे, और अगर वो भी हमारे साथ मेहनत करते हैं, रिजल्ट्स तो जो वो सोच नहीं सकते उससे भी 10 गुना ज़्यादा मिलते हैं। ये बिल्कुल सीखा जा सकता है,
अच्छा, यानी कि इंग्लिश हमारे जीवन का हिस्सा है, बस आत्मविश्वास की ज़रूरत है कि उसे हम अपने जीवन में उतारें।
क्योंकि आज फेसबुक, इंस्टाग्राम सब जगह पे ढाई सौ रुपये में इंग्लिश बोलना सीखें, पाँच सौ रुपये में इंग्लिश बोलना सीखें, ये फ्री इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स करें, तो ऑडियंस बहुत कंफ्यूज हो जाती है।
इंस्टाग्राम, सोशल मीडिया से। हाँ, फ्री स्पीकिंग कोर्स। जी। करियर के लिए इंग्लिश बोलना और साथ ही साथ कम्युनिकेशन स्किल, ये दोनों बेहद अहम मानी जाती है। Acl Lucknow में और गुड़गांव और इत्यादि शहरों में इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के लिए जाना जाता है। आज हम Acl के इंस्टीट्यूट में मौजूद हैं और Acl के डायरेक्टर हमारे साथ हैं। हमारे जीवन में, हमारे करियर में ये इंग्लिश बोलना और उसे सीखना कितना महत्वपूर्ण होता है, आज इन तमाम मुद्दों पे हम जानकारी लेंगे। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
Thank you, thank you so much.
अब अगर हम यूपी बोर्ड वाले बच्चों की बात करें तो अगर हम उन्हें देखते हैं तो इंग्लिश का नाम जैसे ही उनके जुबान पे आता है कि आपको इंग्लिश बोलनी है या फिर कुछ करना है, तो वो डर से जाते हैं। और ऐसे बच्चों की जो संख्या है वो बेहद कम है कि जो शुरू से ही अच्छी शिक्षा पाए रहते हैं और इंग्लिश फर्राटे के साथ बोल पाते हैं। इस हेजिटेशन को कैसे दूर किया जाए, अपने जीवन में इंग्लिश को आसानी से कैसे उतारा जाए?
देखिए, सबसे पहले मैं आपके चैनल का धन्यवाद दूंगा। आपके थ्रू अगर लोगों तक ये बातें पहुंचती हैं तो जब हम यूपी बोर्ड की बात करें या किसी भी स्टेट बोर्ड की बात करते हैं तो डेफिनेटली इंग्लिश का लेवल या इंग्लिश पे उतना ज़्यादा शुरू से ध्यान नहीं दिया जाता है। तो इलेवेंथ या ट्वेल्थ के बाद जब बच्चा बाहर निकलता है तो डेफिनेटली वो अपने आप को बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल महसूस करता है। उसे कोई अच्छा कॉलेज चाहिए, उसे या फिर किसी जॉब में भी जाना है या कोई और प्रोफेशन को चुनना है, तो उसकी वजह से वो काफ़ी अनकंफर्टेबल होता है। ये आपने बिल्कुल सही कहा। अब हम बात करते हैं कि आ, कैसे वो अपने आप को ठीक कर सकते हैं। पहली बात तो ये हमें समझना होगा, स्पोकन इंग्लिश जो है वो पूरी तरीके से एक लर्नेबल स्किल है।
जी।
इसका मतलब जैसे हम ट्यूशन्स में कुछ और चीज़ें सीखते हैं, ऐसी बोलना इंग्लिश को भी सीख सकते हैं। बस हमें तीन चीज़ों की ज़रूरत है। हमें सबसे पहली ज़रूरत है, एक हमें प्रैक्टिकल ग्रामर आनी चाहिए जो स्कूल में कॉलेज में पढ़ाई जाती है या जो कोर्स की जो पार्ट होता है उसकी बजाय वो प्रैक्टिकल ग्रामर जो हमें बोलने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म। शुरुआती शिक्षा में बताया जाता है, हाँ।
उसके साथ दूसरी हमें शब्दों की, यानी कि वोकेबुलरी की, और उसके साथ में तीसरी चीज़ है सघन अभ्यास की। और अभ्यास ही एक सबसे बड़ी समस्या है, ना वो स्कूल में मिल पाता है ना वो दोस्तों में मिल पाता है। उसके लिए एक प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करना ज़रूरी है। हाँ, जहाँ तक बात करते हैं कि भाई यूपी बोर्ड के स्टूडेंट्स या किसी भी और बोर्ड की अगर हम बात करें, देखिए स्टूडेंट अगर सिंसियर है, उसमें सीखने की लगन है, वो कोई भी चीज़ हो, इंग्लिश क्या दुनिया की कोई भी चीज़ वो बड़ी आसानी से सीख सकता है। कोई भी स्किल को सीखने के लिए बस कंसिस्टेंसी की ज़रूरत है। तो हमें ये तीन चीज़ें चाहिए थी, प्रैक्टिकल ग्रामर, वोकेबुलरी और सघन अभ्यास। अगर वो पाँच से छः महीने सिंसियरली एक इंस्टीट्यूट में दे रहा है, स्पेशली अगर मैं कहूँ हमारे यहाँ पे, तो डेफिनेटली जो उसके ड्रीम्स हैं उससे बहुत आसानी से रियलाइज़ कर सकता है कि इट इज़ वेरी ईजी, कोई ऐसी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है।
अच्छा सर, हम जानना चाहेंगे जो आप क्योंकि शिक्षा के क्षेत्र में आप हैं तो आप पेरेंट्स को क्या सलाह देना चाहते हैं कि बच्चों को उनके जीवन में एडिशनल लैंग्वेज के रूप में इंग्लिश को कैसे जोड़ना चाहिए, कितना अहम होता है?
जी। आ, ये आपका बहुत अच्छा प्रश्न है और मैं चाह रहा था मुझे कोई ऐसा प्लेटफॉर्म मिले जिसमें मैं अपने विचार को शेयर कर पाऊँ। देखिए, मैंने देखा है पेरेंट्स जब बच्चे को इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाते हैं तो वो सोचते हैं हमारा बच्चा तो इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहा है, उसे इंग्लिश बोलने की अब ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल।
और ऑब्वियसली हिंदी मीडियम में तो डेफिनेटली हिंदी मीडियम कई बार क्या होता है उनके मन में वो सोच भी नहीं होती कि बच्चे को वो ज़रूरत है, क्योंकि इंग्लिश सिखाना या अलग से सिखाना वो एक एडिशनल एक्सपेंडिचर सोचते हैं, यानी कि एक खर्चा।
क्या ज़रूरत है?
वेयर एज अगर मैं कहूँ कि ठीक ट्वेल्थ क्लास के बाद या इवन इलेवेंथ क्लास के बाद भी जो समर वैकेशंस होती हैं, अगर उसमें दो तीन महीना कोर्स कर ले, उसकी एक नींव बहुत अच्छी बन जाएगी और उसके बाद वो चीज़ों को रिपीट करे। क्योंकि इस स्किल के साथ क्या है, जब आप बाहर उस माहौल में चले जाएंगे जहाँ माहौल नहीं है तो आप फिर से उसे भूलने लगेंगे। तो मुझे लगता है आ, कि अगर एक पेरेंट नाइन्थ टेंथ के बाद से सोचे कि मुझे इनफैक्ट नाइन्थ के बाद से समर वेकेशन में ये कोर्स कराना है, फिर टेंथ में, फिर इलेवेंथ में, कम से कम वो रिपीट होकर एक बेस बनना शुरू हो जाता है, जिससे कि ट्वेल्थ के बाद स्टूडेंट काफ़ी हद तक कंफर्टेबल और कॉन्फिडेंट होता है। और आज की डेट में एक सबसे बड़ी और समस्या है, समस्या इंग्लिश नहीं है, उसको बोलते टाइम कॉन्फिडेंस और हेजिटेशन और कंपैरिजन, ये इतना ज़्यादा डर और इनहिबिशंस मन में आ जाते हैं कि इंसान कॉन्फिडेंटली उसे फेस नहीं कर पाता है।
बोलना। जी।
तो बस क्या करना है, the early you start the better it is. जितना जल्दी आप शुरू करेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है।
अच्छा।
तो मैं पेरेंट्स से कहना चाहूँगा, इंग्लिश को सीखना, इंग्लिश पढ़ना और इंग्लिश को बोलना सीखना कोई एक्स्ट्रा एक्सपेंस नहीं है।
बोलना।
आप बच्चे को उस मार्केट में छोड़ रहे हैं जहाँ पे बिना उसके वो कुछ कर ही नहीं पाएगा, और जब तक उसे एहसास होगा बहुत देर हो चुकी होगी।
कर नहीं अच्छा, बहुत से ऐसे लोग हैं सर जो अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाते, उनके पास कई ऐसे मौके आते हैं कि वो आगे बढ़ जाएं, लेकिन इंग्लिश एक रुकावट हो जाती है। क्या ऐसे भी लोग आते हैं जिन्हें एक शब्द भी बोलना नहीं आता, समझना नहीं आता, ऐसे लोग क्या आके अपने जो पर्सनालिटी है और इंग्लिश के जरिए वो अपनी पर्सनालिटी को डेवलप कर पाए हैं आपके यहाँ पे?
आ, बिल्कुल आ, अगर मैं बात करता हूँ ऐसे स्टूडेंट जिन्हें एक लाइन तक नहीं बोलना आती, वो इवन I am अपना नाम बोलने में भी बहुत डरते हैं।
बिल्कुल।
तो हमने जो बहुत केयरफुली ऑब्जर्व किया, क्योंकि सत्ताईस साल से हम इस एजुकेशन फील्ड में हैं, इस इंग्लिश की इम्पार्टिंग में, हमने देखा उनके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, उनका सोशल समाज, उनके आसपास के लोग वो बहुत ज़्यादा कंपेयर करते हैं और कई बार उन्हें महसूस कराते हैं तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो। तो जब वो यहाँ पे आते हैं, हमें सबसे पहले उनके मनोबल को बढ़ाना होता है। अगर वो अपने मनोबल पे थोड़ी सी मेहनत करके उन छोटी छोटी उपलब्धियों पे अगर उनको एप्रिसिएशन मिलता है, खुशी मिलती है। आप छोटे बच्चे को भी देखिए ना, जब वो चलते चलते गिर जाता है तो हम उसके लिए ताली बजाते हैं, वो खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, it's okay. तो सिमिलरली यहाँ पे भी है, हम बड़े हो चुके हैं लेकिन अंदर से बच्चे हैं। तो अगर हमारे मनोबल पे मेहनत की जाए, हमारे यहाँ इतने सारे स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं जिन्हें कुछ भी नहीं आता, मतलब बहुत, मतलब थोड़ा A B C D level के हैं या थोड़े बहुत वाक्य वो समझ लेते हैं, बोलना तो बिल्कुल नहीं आता। ट्रस्ट मी, हमें भी मेहनत करनी पड़ती है उन पे, और अगर वो भी हमारे साथ मेहनत करते हैं, रिजल्ट्स तो जो वो सोच नहीं सकते उससे भी दस गुना ज़्यादा मिलते हैं। ये बिल्कुल सीखा जा सकता है।
अच्छा, यानी कि इंग्लिश हमारे जीवन का हिस्सा है, बस आत्मविश्वास की ज़रूरत है कि उसे हम अपने जीवन में उतारें। एक क्वेश्चन सर सामने आ रहा है कि क्योंकि आप लगातार शिक्षा के ही क्षेत्र में हैं, तो आपको आप बेटर बता पाएंगे इस चीज़ को कि वो बच्चे जिन्हें इंग्लिश बोलने नहीं आती, कुछ करना नहीं आता, तो जब वो इस प्लेटफॉर्म पे आते हैं, कैसे कितना चैलेंजिंग होता है इन बच्चों को लाना, क्योंकि सरकारी स्कूलों की शिक्षा का स्तर आप जानते हैं हमारे यहाँ पे किस तरीके से पढ़ाइयाँ होती है, कैसे बच्चे आगे बढ़ रहे हैं, बहुत मुश्किल है उन्हें इन तमाम चीज़ों को सामना करना।
जी।
तो ऐसे बच्चे आते हैं तो कितना चैलेंजिंग हो जाता है उन्हें सिखाना इंग्लिश?
देखिए, अगर वो सीखने अपनी इच्छा से आए हैं, उन्होंने अपनी इच्छा से आके फ़ीस जमा की है कि हमें सीखना है, तो पहला जो चैलेंज है वो ख़त्म हो चुका है।
हम्म। खत्म होता है।
पहला चैलेंज ख़त्म है क्योंकि वो इच्छुक हैं सीखने के, राइट। उसके बाद आती है एक टीचर्स कितने एक्सपीरियंस्ड है, टीचर्स कितने उन्हें मनो उनके मनोविज्ञान को रीड कर सकते हैं और उस लेवल पे जाके जो वो नहीं भी करना चाहते, यानी कि उनके एक कंफर्ट जोन है, वो वो चुप रहना चाहते हैं, उनकी कंफर्ट जोन से हम बाहर निकालेंगे, जिसको आपने आपने भी सुना है कि जब हमें सफलता चाहिए हमें कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा।
बाहर।
तो अगर वो सेकंड स्टेप में टीचर अच्छे हैं तो डेफिनेटली सीखने का जो सफ़र है वो बहुत आसान है, उसमें कोई ऐसी समस्या नहीं। और और एक बात आपको मैं और बताना चाहूँगा, जब हमें लगता है कि इन लोगों के, मैं उस व्यक्ति की बात कर रहा हूँ जो सीखना है, उसे लगता है इन लोगों के बीच में मेरा कोई अहित नहीं होगा, मेरा कोई मजाक नहीं उड़ाएगा, फिर तो वो इंसान खुल के गलत बोलने के लिए हिम्मत जुटा लेता है। और ट्रस्ट मी प्राची जी, अगर किसी में गलत बोलने की हिम्मत आ गई तो सही तो बहुत जल्दी बोलना सीख लेगा।
तो बोलना सीख अच्छा सर, बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो यहाँ पे आते होंगे, तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि किस तरीके से आप लोग जो ऑनलाइन और ऑफलाइन एक पढ़ाई का दौर चला है, तो बच्चों का, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ाई पे लोग ट्रस्ट उतना नहीं करते, कहीं गुणवत्ता में क्वालिटी में कुछ समझौते होते हैं, तो इस तरीके से ऑनलाइन और ऑफलाइन पढ़ाई को आप किस नज़रिए से देखते हैं, एक बार हमें बताएँ।
जी। जी जी जी। जी। Okay, it's a very good question, क्योंकि हम तो अब अब तो हम ऑनलाइन भी पढ़ाते हैं और ऑफलाइन तो हमारे इंस्टीट्यूट्स हैं ही। तो अगर बात करते हैं ऑनलाइन की, डेफिनेटली एक ट्रस्ट फैक्टर बहुत बड़ी चीज़ होती है, क्योंकि आज फेसबुक, इंस्टाग्राम सब जगह पे ढाई सौ रुपये में इंग्लिश बोलना सीखें, पाँच सौ रुपये में इंग्लिश बोलना सीखें, ये free English speaking course करें, तो ऑडियंस बहुत कंफ्यूज हो जाती है कि उसको करना क्या है।
इंस्टाग्राम, सोशल मीडिया जो हाँ, फ्री स्पीकिंग course जी। करना क्या चाहिए।
और ऑनलाइन में जब उनका कई बार कड़वा अनुभव होता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा, ऑफलाइन के बारे में तो हमने अभी बात की ही है, भाई इंस्टीट्यूट में जाके पढ़ाई करना। लेकिन अगर हम बात करते हैं ऑनलाइन की, ऑनलाइन दो तरीके की होती है, एक होती है लाइव ऑनलाइन और एक होती है रिकॉर्डेड लेक्चर। लाइव ऑनलाइन का मतलब कि आपको एक टीचर और उसके साथ में सेट ऑफ स्टूडेंट्स जैसे ऑफलाइन में पढ़ते हैं वैसे ही पढ़ाएंगे, राइट। बस उसमें टूल्स चेंज हो जाएंगे, जैसे वो नोट्स वगैरह आपको गूगल ड्राइव के थ्रू शेयर करेंगे वगैरह। और जो रिकॉर्डेड लेक्चर है, रिकॉर्डेड में टीचर अपना बोलेगा और हम बस उनके लेक्चर्स को सुन रहे हैं। तो ये ये जो रिकॉर्डेड लेक्चर वाला कल्चर है, ये कुछ चीज़ों में तो एकदम फिट है, जिनको सिर्फ एक तरफ से ज्ञान प्राप्त करना है। पर मैं मानता हूँ कि बोलना सीखना एक जर्नी है जिसमें हमें लोगों की ज़रूरत है, और उन लोगों के बीच में हमें गिरना भी है, संभलना भी है और अपने आप को फिर से इकट्ठा करना भी ज़रूरी है। और उसके लिए हमें एक मेंटोर चाहिए, एक टीचर चाहिए। तो लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग अगर किसी भी इंस्टीट्यूट के पास है, जैसे कि हमारे जितने भी सारे कोर्सेज हैं, प्रोफेशनल्स का कोर्स हो या फिर बेसिक इंग्लिश का कोर्स हो या किड्स का कोर्स हो, सारे लाइव ऑनलाइन है, जिसमें हमारे टीचर्स हैं हाईली ट्रेंड और वो एक सेट ऑफ स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं, तो वो टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हैं, आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ऑनलाइन और ऑफलाइन में कोई ऐसा फ़र्क नहीं है। बहुत जगह ऐसी हैं जहाँ पे बहुत सारे ऑफलाइन जगहें, इंस्टीट्यूट्स हैं, पर उनमें वो गुणवत्ता नहीं है।
अच्छा सर, ये पूछना चाहते हैं, ऑनलाइन आपके यहाँ भी पढ़ाई स्टार्ट हो चुकी है, आप भी काफ़ी लंबे समय से स्पीकिंग कोर्स का जो ये कोर्स है वो आप चला रहे हैं बच्चों के लिए, आप किस तरीके से इस चीज़ को मेंटेन करते हैं कि जो बच्चों का है और उनके जो पेरेंट्स का जो ट्रस्ट है वो बना रहे ऑनलाइन पढ़ाई को लेकर?
जी। जी। जी जी। आ, अगर हम ऑनलाइन पढ़ाई की बात करते हैं तो हमारे यहाँ पूरे सिस्टम्स हैं।
आ, मैंने मेजरली जो देखा है कि लोग अक्सर लैंडिंग पेज पे जाते हैं, वेब पेज पे जाते हैं और वो सोचते हैं कि मुझमें ये कमी है, मुझे ये वाला कोर्स चाहिए। हमारे यहाँ इसका सिस्टम बिल्कुल विपरीत है। जिसको जो चाहिए, पहले हमारे यहाँ असेसमेंट का क्राइटेरिया है, हम पहले उन्हें फ़िल्टर करते हैं, हम उनसे असेसमेंट, हमारे एक्सपर्ट टीचर्स उनसे बात करते हैं, उनकी, उनको बताते हैं कि आप में ये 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 कमियां हैं, आपके लिए ये वाला कोर्स ठीक रहेगा। तो हमने पहली फिल्ट्रेशन उन पे नहीं छोड़ी, हमने खुद पे छोड़ी है, क्योंकि हमारे पास वो अनुभव है उनमें क्या कमी है।
खुद पे ही
उसके बाद जब उन सेट ऑफ स्टूडेंट्स के साथ वो रहते हैं तो डेफिनेटली जब आप फिल्टर होके उन ऑडियंस के साथ जा रहे हैं, आपका वो पीयर ग्रुप जिनके साथ आप कंफर्टेबल हैं और प्लस उस लेवल के टीचर आपके साथ हैं, तो डेफिनेटली लाइव ऑनलाइन में सब कुछ लाइव होता है, कनेक्टिविटी होती है। और कभी कभार अगर स्टूडेंट्स अपना सेशन मिस कर देते हैं तो रिकॉर्डेड लेक्चर की भी फैसिलिटी है, वो रिकॉर्डिंग मांग सकते हैं। बट हम इस बात को बहुत डिस्करेज करते हैं, क्योंकि अगर रिकॉर्डिंग से ही देखना होता तो फिर लाइव क्लासेस की क्या ज़रूरत है।
लाइफ क्या
हाँ, बट कभी कभार एक आध बार अगर किसी को चाहिए तो डेफिनेटली हम वो भी शेयर करते हैं। और जहाँ तक गुणवत्ता की बात की जाए, एक्स्ट्रा क्लासेस होती हैं, एक्स्ट्रा सेशंस होते हैं, प्रॉब्लम सेशंस को अलग से, इवन एक्सटर्नल फैकल्टीज़ को भी बुलवा के उन्हें एक्स्ट्रा क्लासेस दी जाती हैं।
सेशन दिया जाता है।
फॉर एग्जांपल इंटरव्यू से रिलेटेड या फिर रेज्यूमे बिल्डिंग से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि हमें ये पता ही नहीं और शायद अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अच्छा, एक आखिरी सवाल सर, कि कुछ लोग कहते हैं कि हम तमाम फेसबुक पे, सोशल मीडियाज़ पे अगर हम देखें तो तमाम तरीके के पोस्ट और इस तरीके के जो प्रमोशन है वो लगे रहते हैं कि लोग कहते हैं फ्री में आप ऑफलाइन घर बैठे इंग्लिश सीखिए, दस दिन में सीखिए, पंद्रह, एक चैलेंज भी दिया जाता है, कॉन्फिडेंस भी, कि सामने वाला अगर उसे ना पता हो, हर कोई अवेयर ना हो, तो वो उस चीज़ को ज्वाइन भी कर लेते हैं। जो अगर इंग्लिश के क्षेत्र में लगातार परेशान है कि हमें इसमें बढ़ना है, तो उस पर क्या कहना चाहते हैं कि आप घर बैठे भी आप इंग्लिश सीख सकते हैं?
आ, पहले आपके मैं उस सवाल का जवाब दूंगा जो आपने कहा, जहाँ ये पंद्रह दिन में सीखिए, दस दिन में सीखिए, या फिर ऐसे करें।
बिल्कुल।
तो देखिए, ये तो इंग्लिश में नहीं, ये हर चीज़ में है। आप किसी भी फील्ड में जाएंगे, कुछ इस तरीके के एडवर्टीज़मेंट आपको मिलेंगे।
जी।
तो जो क्लाइंट है, जिसको उस सर्विसेज को लेना है, शायद उसका जागरूक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसको थोड़ी हिस्ट्री रीड करनी चाहिए, जो सिखा रहे हैं, जो बता रहे हैं, इनका खुद का इतिहास क्या है, राइट। तो ये बहुत ज़रूरी है। अब जहाँ तक बात करें कि क्या घर बैठ के हम फ्री में या यूट्यूब के लेक्चर्स देख के, ये सब देख के, मैं देखता हूँ आज हम एक उस एज में जी रहे हैं जहाँ पे इन्फॉर्मेशन तो है, लेकिन इन्फॉर्मेशन का ओवरलोड है।
नॉलेज नहीं है।
इतना ओवरलोड है कि एक ही बात को बताने वाले सौ आपको वीडियोस मिल जाएंगे। तो एक तरह से ज्ञान तो मिल रहा है, पर उसका रिटेंशन नहीं हो रहा है, यानी कि उसको वो हम फ़ायदा, नॉलेज के लिए तो वो ठीक है, लेकिन उसका हम प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं। तो लैंग्वेज की जो जर्नी है, मेरे हिसाब से it is not a solo journey, ये अकेले की जर्नी नहीं है।
नहीं है।
ट्रस्ट मी, अगर आज आप मुझसे या मुझसे कोई भी ये कहे कि नहीं मनीष, आप अपना कॉन्फिडेंस बिल्डअप कर सकते हैं, शीशे में जाके बोलिए, अपना वीडियो रिकॉर्ड करिए, मैं मोटिवेशन कहाँ से लाऊं? क्योंकि मैं एक या दो बार करूँगा ना उस वीडियो पे मुझे कोई फीडबैक देने वाला है, ना कोई मुझे बताने वाला है।
ना कोई दुनिया बताने वाला।
और इसीलिए मुझे सोलो नहीं, मुझे लोगों के बीच में सीखना है, इससे मेरा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा डेफिनेटली।
कंपटीशन के दौर में
और बाकी हम सेल्फ मोटिवेटेड हैं, और जो लोग सेल्फ मोटिवेटेड हैं तो उनके लिए तो कोई आ, आ, कोई लिमिट ही नहीं है। बट ऑनेस्टली टेलिंग, एकलव्य सिर्फ एक था, उसने खुद से शिक्षा प्राप्त की थी इतना। और अगर सभी ऐसे हो जाएं तो मेरे ख्याल से सभी को गुरुकुल में पढ़ने की ज़रूरत है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ ये तमाम बातें साझा करने के लिए। तो हमारे साथ Acl के डायरेक्टर मौजूद थे, जिन्होंने बताया कि इंग्लिश हमारे जीवन में कितनी महत्वपूर्ण है और हमारे करियर के लिए। जी हाँ, इंग्लिश सीखना बहुत ही आसान है। इसके लिए केवल एक बात की ज़रूरत है, आत्मविश्वास की, और उसके साथ साथ ही सही जगह की। तब तक के लिए देखते रहिए thejournalistnews dot com.